सोशल मीडिया पर एक बार फिर से एक नया विवाद छिड़ गया है ये विवाद छिड़ा है अभी शेक मलहान और एलविश यादव के बीच में असल में एलविश यादव का अंकित बैयान पुडिया के साथ एक नया गाना आया है इस गाने का नाम है छोरे हरियाना के इस गाने का टीजर प्ले डीमेफ हरियानवी पर शेयर किया गया टीजर रिलीज होने के बाद अभी शेक मलहान की तरफ से एक मेसेज लिखा गया जिसने की एलविश यादव के फ्रांस के सेंटिमेंट्स को होट कर दिया असल में एलविश का गाना जिसके साथ आया है अंकित बैयान पुरिया वो अपनी वीडियो उसको इस तरीके से शुरुवात करते हैं राम राम भाई सार्या ने बस यही बात अभिशेक मलहा ने अपने ब्रॉडकास्ट चैनल में अपने फैंस के लिए लिख दी अभिशेक ने लिखा राम राम भाई सार्या ने और बनाई जोर से हसने वाली इमोजी अभिशेक का ये मेसेज देखने के बाद एलविश फैंस ने कहा कि अभिशेक ने अब तो नेगिटिविटी की हर हद पार कर दी तो कोई फैन ऐसा भी था जिसने ये कहा कि अभिशेक ने हिंदू देवी देवताओं को भी नहीं छोड़ा उनका नाम लेकर भी मजाग कर रहा है किसी ने ये कहा कि अभिशेक मलहान जेलिसी की हद है तो किसी ने ये कहा कि अभिशेक तुम्हें शर्मानी चाहिए इसी तरीके के कमेंट्स के साथ ऐलविश यादफ के फैंस अभिशेक मलहान की निंदा कर रहे हैं अब अभिशेक ने ये राम राम भाई सार्या ने किस सेंस में लिखा किया अभिशेक वाकई अंकेत और ऐलुश के गाने का मजाक उड़ा रहे थे या फिर अभिशेक ने genuinely अपने fans को राम राम कहने के लिए ये message लिखा था ये तो हम नहीं जानते लेकिन इतनी बात तो तै है कि अगर आप star हैं तो आपको एक-एक शब्द सोच कर बोलना चाहिए क्योंकि आपके हर शब्द पर public की पैनी नजर रहती है आपके मूँ से यहां कुछ गलत निकला नहीं वहाँ public आप से सवाल करना शुरू कर देगी आपको ट्रॉल करना शुरू कर देगी Final Cut News Desk